सोशल में, बिहेवियर में, सोशल साइकोलॉजी में एक टर्म है जिसे हम attribution कहते हैं। हम ये देखते हैं कि ये जो attribution है क्या होती है और क्या कल्चर्स में इसमें कोई similarities हैं या differences हैं। फ़र्ज़ करें आप एक म्यूज़ियम में गए हैं और छुट्टी पे हैं, एक शख्स जिसको आप जानते नहीं तेज़ी से आपके पास से दौड़ के निकलता है और वो कुछ भी नहीं देख रहा और वो दौड़ते दौड़ते लोगों से टकराता भी है, आसपास के लोगों से। तो आप क्या सोचते हैं कि ऐसा क्यों कर रहा है वो? दो बातें हो सकती हैं। एक तो ये कि वो आप सोचते हैं कि ये भाग के निकला है, इसे कोई म्यूज़ियम में इंटरेस्ट नहीं है, और दूसरा आप ये सोच सकते हैं कि इसको कहीं जाने की जल्दी है। अब आप अपने अपने पे ही वो लगाएं, आप जल्दी से एक म्यूज़ियम से निकल रहे हैं तो आप क्यों जल्दी से जा रहे हैं आपको पता है, लेकिन दूसरे के बारे में आपको नहीं पता। ये जो सवालात हैं इनके जवाब ही attribution है। Attribution कहते हैं जो नतीजा हम निकालते हैं किसी चीज़ की वजह क्या थी, किसी ने ऐसा क्यों किया या ये वाक़या क्यों हुआ। मसलन हम किस्मत पे भी attribution करते हैं, अपने कोशिश पे भी करते हैं, और दूसरों के इरादों या उनकी बुरी नज़र, हम कहते हैं फ़लाँ चीज़ को नज़र लग गई, हम कहते हैं फ़लाँ चीज़ उसने सोची हुई है मेरे बारे में इसलिए वो इस तरह कर रहा है। तो लोग ऐसा ऐसे क्यों करते हैं जैसे कि वो करते हैं, उनके बिहेवियर की क्या वजह है? जो स्ट्रेंजर वहाँ से भाग रहा था, क्या उसको म्यूज़ियम में इंटरेस्ट नहीं है या वो जल्दी में था? क्या वो बस जाने वाली है जिसमें उसने जाना था, या उसकी ज़िंदगी में कोई इमरजेंसी है? हम ये ज़रूर अंदाजे लगाते हैं जब हम किसी को कुछ करते हुए देखते हैं। इंटरनल attribution ये होती है कि ये इसलिए किसी ने कुछ किया क्योंकि उसकी नेचर ऐसी है, उसकी डिस्पोजिशन या उसकी पर्सनैलिटी ऐसी है, जो कि उसके बिहेवियर का जो कॉज है वो उसके अंदर ढूंढते हैं, उसकी इंडिविजुअल पर्सनैलिटी, एटीट्यूड, ट्रेट्स या एबिलिटी में ढूंढते हैं। वो फेल हुआ क्योंकि नालायक है, वो फेल हुआ क्योंकि वो पढ़ नहीं सका था, उस दिन उसके घर में कोई बीमार था। अब एक इंटरनल है, जैसे वो रूड है या कोई डिसकर्टियस्ट है या इंटरेस्टेड नहीं है पढ़ाई में। एक्सटर्नल ये होती है कि वो एनवायरनमेंट का कोई कॉज है, सिचुएशन की कोई वजह है जिसमें हम बिहेवियर का कॉज देखते हैं, जैसे करंट सोशल सिचुएशन का कोई रीज़न या किसी ग्रुप मेंबर का या किस्मत, कि कोई किस्मत हमारे अंदर नहीं होती, बाहर होती है। तो एक एट्रीब्यूशनल एरर या कॉरस्पॉन्डेंस बायस कहलाता है। जब दूसरों के वजह ढूंढते हैं तो हम उनकी पर्सनैलिटी से ढूंढते हैं कि वो तो है ही ऐसा, और जब हम अपनी ढूंढते हैं तो हम हालात पे डाल देते हैं, यानी अपनी हम एक्सटर्नल attribution करते हैं और लोगों की इंटरनल करते हैं।
इस बायस को कॉरेस्पॉन्डेंस बायस या फंडामेंटल attribution एरर कहते हैं। इसमें जो क्रॉस कल्चरल रिसर्च हुई है वो ये कि जो ईस्ट में रहने वाले लोग हैं वो उनके अंदर इतना ये बायस नहीं है, कॉरेस्पॉन्डेंस बायस, कि वो दूसरों की डिस्पोजिशन और अपनी एक्सटर्नल की तरफ attribution करें। कोरियन, जापानीज़ और चाइनीज़ जो हैं वो एक ही जैसी डिस्पोजिशनल attribution करते थे अमेरिकन की तरह, जब पार्टिसिपेंट्स जो हैं उनका बिहेवियर फोर्स्ड होता था, यानी किसी से ज़बरदस्ती कुछ कराया गया ना तो अब कोई फ़र्क नहीं रहता, लेकिन अगर ज़बरदस्ती नहीं कराया गया तो फिर वो कहते हैं अपनी वजह से किया है या बाहर की मजबूरी से किया है। तो इसमें क्रॉस कल्चरल डिफरेंस है, लेकिन वैसे अगर नज़र आए कि मजबूरी है तो फिर कोई भी उसको उस शख्स की नेचर पे एट्रीब्यूट नहीं करता। attribution का जो प्रोसेस है ना, जो ईस्ट में रहने वाले लोग हैं वो पहले ये सोचते हैं कि कोई मुश्किल होगी, एक्सटर्नल करते हैं, घर में कोई बीमार होगा, तो ये ईस्टर्न जो है वो इस तरह प्रोसेस करते हैं किसी चीज़ के रीज़न को। अगर हमें किसी सिचुएशन का पता हो, किसी रियलिटी का पता हो कि क्या गुजर रही है किसी पे या क्या हो रहा है, तो तब हमारा ये जो बायस है ये कम हो जाता है।